और 800% का रिटर्न कोई भी बड़ी कंपनी नहीं दे सकती। तो हेलो दोस्तों, आज हम आपके साथ ऐसी चार कंपनियाँ शेयर करने वाले हैं जिसके आउटस्टैंडिंग रिजल्ट आ रहे हैं। इन सारी कंपनियों के अंदर एक तगड़ा मोमेंटम आपको देखने को मिल रहा है, तो मोमेंटम ट्रेडिंग के लिए तो ये कंपनियाँ काफ़ी अमेजिंग आपको देखने को मिल सकती हैं। वहीं पे फंडामेंटल वाइज अगर हम जाएँगे तो फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है इन सारी कंपनियों के अंदर। ये सारी की सारी कंपनियाँ कहीं ना कहीं मिड कैप और स्मॉल कैप से आती हैं, मार्केट लीडर है अपने सेक्टर के अंदर या फिर मार्केट शेयर भी इंक्रीज कर रही हैं। इन सारी कंपनियों के अंदर R O C E, R O E बीस परसेंट के ऊपर आपको देखने को मिल रहे हैं और ये काफ़ी तगड़ी कंपनी है और हो सकता है आने वाले टाइम के अंदर निफ्टी फिफ्टी के अंदर भी अपनी जगह बना ले। जैसे हम सबको पता है, अगर हम 2000 के निफ्टी फिफ्टी को देखेंगे तो बहुत सारी लार्ज कैप कंपनियाँ रिप्लेस हो जाती हैं मिड कैप कंपनियों से। तो मुझे लगता है इन पाँच कंपनियों में से एक या दो कंपनी निफ्टी फिफ्टी के अंदर जगह ज़रूर बना सकती है और वो कौन सी एक या दो कंपनी होगी जो मुझे लगता है वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताने वाला हूं। तो शुरू करने से पहले इस वीडियो को कर दो लाइक और चैनल को कर दो सब्सक्राइब, क्योंकि ये जो कंटेंट है इसको ढूंढने में यार बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करनी पड़ती है, तब जा करके ऐसे स्टॉक हमें मिल पाते हैं जो आने वाले टाइम पे आपको मल्टी बैगर रिटर्न दे सकते हैं। और इन्होंने पास्ट में इतने ज़्यादा तगड़े रिटर्न दिए हैं कि आप देख करके सरप्राइज हो जाओगे, तो इसीलिए एक लाइक तो बनता है। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो। जो हमारा सबसे पहला स्टॉक होने वाला है उसका नाम है सोलर इंडस्ट्रीज। सोलर इंडस्ट्रीज काफ़ी तगड़ी कंपनी है और आप कह सकते हो इंडिया की one of the leading company है जो एक्सप्लोजिव बनाती है। ये कंपनी डिफेंस सेक्टर की कंपनी है। इसने रिसेंटली इतने तगड़े रिसर्च पेपर्स सामने जाहिर करे थे जिससे इंडिया एक अलग ही लेवल पे स्टैंड आउट कर सकता है। रिसेंटली छः पिनाकास को सक्सेसफुली टेस्ट किया है इंडियन आर्मी के साथ। ये फर्स्ट टाइम था कि इस कंपनी ने इंडियन आर्मी के साथ सक्सेसफुली ये टेस्ट पूरा कर दिया है। तो ये भी ये भी क्लियर हो जाता है कि इंडियन आर्मी को स्ट्रांग बनाने में ज़्यादा सपोर्ट कर सकती है और हम सबको पता है कि गवर्नमेंट भी फोकस कर रही है इंडिया के अंदर ही ये सारी चीज़ें बना पाए ताकि हमारे जो इम्पोर्ट्स है वो कहीं ना कहीं कम हो पाए। तो इससे इस कंपनी को बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको देखने को मिल सकता है। ये एक्सप्लोजिव सेक्टर के अंदर और आप कह सकते हो डिफेंस सेक्टर के अंदर one of the leading company है इंडिया में। इसकी अगर डिटेल वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, मैं इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बना दूंगा। लेकिन अब हम चलते हैं आगे एनालिसिस करने के लिए, क्योंकि चार स्टॉक्स हैं। अगर हम सब स्टॉक्स के बारे में इतनी डिटेल में बात करेंगे तो वीडियोस काफ़ी लंबी हो सकती हैं। तो अगर आप देखोगे तो कंपनी का जो इंट्रेंसिक वैल्यू है वो इस समय पे आपको कम देखने को मिल रहा है, तो ये थोड़ी नेगेटिव बात है, बट इससे कोई मेजर फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप स्टॉक के आर ओ ई को एफ डी के रेट से कंपेयर करोगे तो अच्छे रिटर्न आपको देखने को मिलेंगे। डिविडेंड यील्ड ये कंपनी नहीं देती, I would say अगर कोई मिड कैप की कंपनी है तो उसे डिविडेंड यील्ड देना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अगर वो री इन्वेस्ट करके अपनी कंपनी को ग्रो कर सकती है, इससे अच्छी कोई और चीज़ नहीं हो सकती। गुड टाइम टू एंट्री ये दिखा रहे हैं कि अच्छा टाइम है, आप एंट्री कर सकते हो और कोई भी रेड फ्लैग इस कंपनी के अंदर नहीं दिख रहे हैं। वहीं पे अगर आप देखोगे एक साल के रिटर्न तो आपको काफ़ी तगड़े रिटर्न देखने को मिलेंगे 40% के आसपास। तो जैसे मैंने बोला था इन सारी कंपनियों में मोमेंटम आते हुए आपको दिख रहा है, तो मोमेंटम ट्रेडिंग के लिए कंपनी काफ़ी अच्छी बन जाती है। वहीं पे इसका जो करंट प्राइस है वो है 3944 रुपीज़ का। यहाँ पे अगर हम इसके कुछ फंडामेंटल्स की साइड मूव कर जाएं तो आप देखोगे जो इनके रेवेन्यू है ये स्लोली स्टडीली ऊपर की साइड ही मूव करते जा रहे हैं। जहाँ पे मार्केट के अंदर इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, मार्केट क्रैश हो रही है, कंसोलिडेट हो रही है, इन्फ्लेशन रेट आगे बढ़ने की बात चल रही है, वहीं पे सोलर इंडस्ट्रीज काफ़ी अच्छे रेवेन्यू हमारे सामने प्रेजेंट कर सकती है। सोलर इंडस्ट्रीज जो है मुझे लगता है आने वाले टाइम पे काफ़ी तगड़े रेवेन्यू आपको बना करके देगी, जैसे कि गवर्नमेंट डिफेंस सेक्टर को वैसे भी सपोर्ट कर ही रहा है। तो अगर गवर्नमेंट किसी चीज़ को सपोर्ट करे तो मुझे लगता है हम उसके मोमेंटम के साथ जा सकते हैं, क्योंकि अगर आप गवर्नमेंट के अगेंस्ट जाने की कोशिश करोगे तो बहुत ही कम चांसेस है कि आप STOCK MARKET से पैसा कमा पाओगे। क्योंकि जैसे गवर्नमेंट स्कीम निकालती है, अगर आप उन सारी स्कीम का फ़ायदा लो तो आप भी ज़्यादा पैसा कमाओगे और गवर्नमेंट को भी बेनिफिट होगा। लेकिन अगर गवर्नमेंट कहीं पे निवेश कर रही है, गवर्नमेंट कहती है हमें बहुत सारी सड़क बनानी है, वहाँ पे आपको अगर वहाँ पे आपको एग्रेसिवनेस के साथ इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी तो I would say कि स्टील में जाओ। तो इसी तरीके से ये डिफेंस पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है, तो मुझे लगता है इस कंपनी में हमें इन्वेस्ट ज़रूर करना चाहिए। अब हम चलते हैं अपने अगले स्टॉक की साइड और हमारा अगला स्टॉक होने वाला है पीआई इंडस्ट्रीज। जो पीआई इंडस्ट्री है वो लीडिंग प्लेयर है एग्रोकेमिकल स्पेस के अंदर। ये स्ट्रांगली प्रेजेंस अपनी दिखाता है डोमेस्टिक एंड एक्सपोर्ट मार्केट के अंदर भी। इनका जो स्टेट ऑफ आर्ट फैसिलिटी है ये गुजरात के अंदर आपको इंटीग्रेटेड प्रोसेस के साथ मिलने वाला है और डेवलपमेंट टीम के साथ भी मिलेगा जो कि इन हाउस इंजीनियरिंग की कैपेबिलिटीज के साथ आती है। ये जो कंपनी है ये काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रही है, जैसे आप इसके चार्ट के ऊपर भी देख पाओगे। अगर आप देखोगे तो लास्ट एक साल के अंदर इस कंपनी ने आपको रिटर्न दिया है 16.05% का। वहीं पे अगर आप देखोगे जो इसकी करंट मार्केट प्राइस है वो है 3333 रुपीज़। वहीं पे अगर हम इसके लेफ्ट साइड पे चेक करें तो जो इंट्रिंसिक वैल्यू है वो आपको कम देखने को मिल रही है। अगर आप आरओई को एफडी के रेट से कंपेयर करोगे तो आपको अच्छा पॉइंट देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर आप एंट्री पॉइंट देखोगे तो काफ़ी गजब एंट्री पॉइंट आपको देखने को मिल रहा है और कोई भी रेड फ्लैग आपको इस समय पे देखने को नहीं मिलेंगे। यहीं पे अगर आप इसके पाँच साल के रेवेन्यू के चार्ट को देखोगे तो आपको कितने परसेंट का रिटर्न मिल रहा है, two eight two point seven three percent का रिटर्न इस कंपनी ने आपको ऑलरेडी बना करके दे रखा है। ये लीडिंग कंपनी है, आने वाले टाइम पे मुझे लगता है अच्छे लेवल पे ग्रो कर पाएगी। अगर आप इसमें सही टाइम पे इन्वेस्ट करते तो आपको बहुत तगड़े रिटर्न ऑलरेडी मिल चुके होते। अगर हम इसके फंडामेंटल्स की साइड जा करके देखेंगे तो अगर आप इसके नेट प्रॉफिट देखोगे जो कि यहाँ से आ रहे हैं, आप देख सकते हो जो इसके नेट प्रॉफिट है वो आप देख सकते हो वो सिर्फ और सिर्फ ग्रो ही हो रहे हैं। जहाँ पे मार्केट में इतनी प्रॉब्लम है वहाँ पे इनके नेट प्रॉफिट ग्रो हो रहे हैं। I would say ये अच्छा टाइम हो सकता है अगर आप चाहो इसके अंदर इन्वेस्ट करने के लिए तो, क्योंकि फंडामेंटल वाइज ये कंपनी अच्छी है, मोमेंटम के अंदर ये कंपनी आ रही है तो आप मोमेंटम ट्रेडिंग के लिए भी इसे देख सकते हो और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के अकॉर्डिंग भी ये कंपनी अच्छी हमें इस समय पे देखने को मिल रही है। इसी के साथ अब हम चलते हैं अपनी थर्ड कंपनी के साथ, बहुत ही जल्दी कवर कर रहे हैं। अगर डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो मैं बार बार रिपीट करूँगा, कमेंट सेक्शन में जरूर मैसेज कर देना, मैं इसके ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ। और अभी तक वीडियो पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो। हम फटाफट पॉइंट कवर करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और अगर आप नहीं देखोगे तो प्रॉब्लम हो सकती है। अब हम चलते हैं अपने अगले स्टॉक की साइड और हमारे अगले स्टॉक का नाम है पोशाक लिमिटेड। पोशाक जो है ना वो कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है, वो इंडिया की लार्जेस्ट फॉस्जीन बनाने वाली कंपनी है। स्पेशलिटी केमिकल के अंदर वो कंपनी काम करती है, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर ऑब्वियसली, फार्मास्यूटिकल एग्रो केमिकल के अंदर काम करती है, परफॉर्मेंस इंडस्ट्रीज के अंदर काम करती है। पोशाक जो है वो पार्ट है एल्मिक ग्रुप का, एल्मिक ग्रुप की कंपनियों का जो कि सैचुरेटेड है, गुजरात के अंदर देखने को मिलने वाली है। एल्मिक जो है ओल्डेस्ट फार्मास्यूटिकल कंपनी है इंडिया के अंदर, जो कि जो कि ढूंढी गई थी 1907 के अंदर। तो इससे आप ये तो पता लगा सकते हो कि कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है, काफ़ी तगड़ी कंपनी है, काफ़ी पुरानी कंपनी है। इस समय पे इस कंपनी के अंदर अगर आप देखोगे तो आपको कंसोलिडेशन देखने को मिलेगी और कंसोलिडेशन कोई बुरी बात है? मुझे नहीं लगता कोई बुरी बात है। इवन अगर ये हो रही है तो अच्छी बात ही होती है। अगर आप इसके अंदर पाँच साल का रिटर्न देखोगे तो 815% के रिटर्न किसने दिए हैं? पोशाक ने दिए हैं। तो इससे ये तो पता चल जाता है कोई बुरी बात नहीं है भाई, कोई कंपनी इतनी ज़्यादा तेज़ी से ऊपर गई है तो वहाँ पे आपको थोड़ा कंसोलिडेशन देखने को ज़रूर मिल सकता है। अभी अगर हम इसके फंडामेंटल्स की साइड फटाफट जाएंगे तो अगर आप देखोगे जो इसके नेट प्रॉफिट है वहाँ पे आपको एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिलेगी। और आप देख सकते हो ये कोई बहुत बड़ी कंपनी नहीं है, ये एक स्मॉल कैप की कंपनी है जो स्लोली स्टेडली मिड कैप की साइड मूव कर रही है। और 800% का रिटर्न कोई भी बड़ी कंपनी नहीं दे सकती। तो पोशाक जैसी कंपनी अगर आपको मिलती है जो कि इंडिया के माने जाने एरिया से आ रही है और ऐसे भी नहीं है जो कि कल खुली हुई है, 1970 के आसपास ये कंपनी खुली थी, अच्छे खासे ब्रांड की सब्सिडरी कंपनी आपको ये देखने को मिल रही है। तो मुझे लगता है इसके अंदर अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो इस समय पे एक अच्छे लेवल के ऊपर आपको देखने को मिल रही है, क्योंकि लास्ट एक साल से ये कंपनी कंसोलिडेट हो रही है और आपको 11% के डिस्काउंट पे मिल रही है। अब हम चलते हैं अपनी अगली कंपनी के साथ। हमारी अगली कंपनी का नाम है कमिंस इंडिया प्राइवेट लिमिटेड। ये यूएस बेस्ड कंपनी की सब्सिडरी कंपनी है इंडिया के अंदर। जैसे आपको पता है कि नेस्ले यूएस के अंदर रजिस्टर्ड है लेकिन इंडिया के अंदर भी रजिस्टर्ड है। तो वैसे ही आपको कमिंस आईएनसी जो इसकी पेरेंट कंपनी है वो यूएस के अंदर रजिस्टर्ड मिलेगी, कमिंस इंडिया इंडिया के अंदर रजिस्टर्ड मिलेगी। अगर आप देखोगे तो इसकी जो इंट्रिंसिक वैल्यू है ये आपको रेड में देखने को मिलेगी। अदरवाइज आरओई डिविडेंड ये कंपनी देती है, एंट्री पॉइंट अच्छा है, नो रेड फ्लैग है, तो सारी चीज़ें आपको इस समय पे ग्रीन में देखने को मिल रही है। एक साल के अंदर अगर आप देखोगे तो इसके 50% के रिटर्न आसानी से बना करके दिए हैं इस कंपनी ने। यहीं पे अगर आप पाँच साल का चार्ट देखोगे तो कंसोलिडेशन यहाँ पे आपको अच्छी देखने को मिली है और आपको रिकवरी देखने को वापस से अच्छी मिली है। तो इससे ये भी हम कह सकते हैं कि यहाँ पे ये कंपनी वापस से ऊपर की साइड भागना शुरू कर चुकी है। वहीं पे अगर आप फंडामेंटल की साइड देखोगे तो इस वाले एरिया में इनके फंडामेंटल्स पूरे के पूरे ख़राब हो गए थे, लेकिन लास्ट दो साल से इनके फंडामेंटल भी वापस से अच्छे होते जा रहे हैं। तो I would say अगर आप देखना चाहते हो तो ज़रूर इसको परचेज कर सकते हो। अगर आप मेरे से मेरी फेवरेट कंपनी पूछोगे कि मुझे किसमें इन्वेस्ट करना है या मैंने किसमें इन्वेस्ट करा हुआ है, तो मुझे लगता है कि मैं आने वाले टाइम पे पीआई इंडस्ट्रीज़ और पोशाक के अंदर ज़रूर इन्वेस्ट करूँगा, क्योंकि मुझे इन दोनों के फंडामेंटल काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव और अच्छे लगे हैं। सोलर इंडस्ट्रीज़ के बारे में मेरे को लगता है मुझे थोड़ी और रिसर्च करने की ज़रूरत है। I hope आप भी आगे रिसर्च करोगे, क्योंकि ये बहुत ही बेसिक लेवल की रिसर्च थी। अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता देना, क्योंकि मेरे पास एक दो क्वेश्चन है जिसका आंसर मुझे सोलर इंडस्ट्री से नहीं मिल रहा है। गूगल ही कर सकते हो यार, डायरेक्टली तो बताते नहीं है। तो जिस समय मुझे मिल जाएगा वो कमेंट वो भी मैं आपको पोस्ट के थ्रू ज़रूर बता दूंगा। तो अगर किसी पे भी डिटेल वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं ज़रूर बना दूंगा उस पर एक डिटेल वीडियो। लेकिन कमिंस इंडिया के अंदर मैं अभी इन्वेस्ट नहीं कर रहा हूँ। I think मैं रिसेंटली तो इन्वेस्ट नहीं ही करने वाला। तो ये जो तीन कंपनियां हैं इनके ऊपर मुझे लगता है मैं ज़रूर इन्वेस्ट करूँगा इन फ्यूचर, क्योंकि अच्छे लेवल पे मुझे मिल रही है और मोमेंटम के अंदर मुझे मिल रही है। तो इसी के साथ ये वीडियो करते खत्म। Thank you so much for watching this video. Bye bye, signing off.